नीलम, आज मैं अपने दोस्त से मिलकर आ रहा हूँ, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है।
क्यों?
चलिए, जब उससे मुलाकात किया वो अपने वालिदैन को इतना उल्टा सीधा कह रहा था, अगर तुम भी सुनती बहुत अफसोस करती कि एक बच्चा वो भी इतना बुरा भला कह सकता है अपने माँ बाप को।
बहुत अफसोस होता है साजिद, सही कहा तुमने। हमारे पेरेंट्स हमारे लिए क्या कुछ नहीं करते ना, और वहीं बड़े होकर हमें ना कद्र होती है, और अगर हमारे साथ कुछ गलत भी हो तो हम बहुत इजीली कह देते हैं कि ये तो मेरे पेरेंट्स की वजह से हुआ है।
हाँ, आज इस उम्र में भी पैंतीस छत्तीस साल का हो गया है, उसके बाद भी माँ बाप को ब्लेम कर रहा है, कहता है यहाँ तक कह दिया कि सारे फसाद की जड़ जो है मेरे माँ बाप हैं।
बहुत अफसोस होता है जब बच्चे समझने की कोशिश ही नहीं करते कि उनके माँ बाप उनसे क्या चाहते हैं या कितनी कुर्बानियाँ देते हैं।
हम्म।
और ये तो एडल्ट हैं, हम बच्चों की भी बात करें अगर तो देखना आज के ज़माने के बच्चे इतना इन्फ्लुएंस है मीडिया का कि अक्सर यही कहते हैं कि मेरे पेरेंट्स आउटडेटेड हैं, इन्हें समझ में नहीं आता।
हम्म। हम्म।
अब तो बच्चों को पेरेंट्स को स्कूल ले जाने भी अच्छा नहीं लगता।
बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम समाज में देखने को मिल रही है, लेकिन इसका हल निकालना बहुत ज़रूरी है।
और मुझे ये लगता है कि Channel WIN की जो मुहिम है Charcha Time, जिसमें हम हर चीज़ की चर्चा करते हैं और हर मसले का सोल्यूशन लाने की कोशिश करते हैं, उसमें हमें डिस्कस करना चाहिए।
जी। बिल्कुल, तो चलो वक्त है कि अब डिस्कस किया जाए, लेकिन उससे पहले नाजरीन आइए शो पर बड़े ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ मुलाकात करते हैं, इस्तकबाल करते हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब Maulana Wasi Hasan Khan साहब किबला का। अस्सलामु अलैकुम मौलाना साहब।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मौलाना साहब, इस शो को हम लोग बहुत जनरल तौर पे बात करना चाहेंगे। क्या आपसे भी मुलाकात होती है उन वालिदैन की, माँ बाप की, जो अपने औलाद की शिकायत करते हैं या औलाद अपने माँ बाप की शिकायत करते हैं?
परेशान होते हैं।
क्योंकि आज देखा जा रहा है कि बच्चा पैंतीस साल का हो गया, चालीस साल का हो गया, इन सब के बावजूद भी वो अपने वालिदैन को अपनी नाकामी के लिए ब्लेम कर रहा है।
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना अबिल कासिम मुस्तफ़ा मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। अल्लाहुम्मा अंतिक़नी बिल हुदा व अल्हिमनी अत्तक़वा। देखिए, जो सवाल है आपका, जाहिर सी बात है हम भी इसी समाज का हिस्सा हैं, हमारी मुलाकात भी इस तरह के लोगों से होती है और शिकवे शिकायत दोनों तरफ से है।
जी, ज़्यादा होती है बल्कि मेरे ख्याल से। जी। हम्म।
जी।
कभी माँ बाप शिकायत करते हैं औलाद की इतनी मेहनत के बाद भी जो है ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, और कभी औलाद शिकायत करती है माँ बाप की कि मेरे साथ किया क्या है।
हम्म।
यही कहना चाह रहे ना।
जी जी।
तो इसमें कोई शक नहीं है कि शिकवे हैं दोनों तरफ से।
हम्म।
लेकिन एक बात मैं आपके खिदमत में अर्ज़ कर दूं कि औलाद को
हम्म।
शिकवे का हक नहीं है।
औलाद को नहीं है।
तो ये बात जो है ये तो है, लेकिन ये जो मैंने जैसा कि अर्ज़ किया कि माँ बाप चाहे जैसे हों, आप जब कुरान पढ़ेंगे तो कुरान ने इतनी ताकीद की है, वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैन एहसाना, तुम्हारे माँ बाप का फ़ैसला ये है कि तुम किसी की इबादत नहीं करोगे सिवाय उसके।
हम्म। हम्म। जी।
देखो ये दोनों या इन दोनों में से कोई एक जब बूढ़े हो जाए उनसे उफ न करो, वला तनहरहुमा, उनको झिड़को मत, वकुल लहुमा कौलन करीमा, और इनसे नर्म लहजे में बात करो,
जी।
हम्म।
वख़फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा, इनसे जब बात करो तो रहमत के साथ, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ। और सब करने के बाद ये मत समझो कि तुमने माँ बाप का हक अदा कर दिया है, बल्कि अल्लाह की बारगाह में फ़रियाद करो, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, पालने वाले इन दोनों पालने वालों पर वैसे ही रहम फरमा जैसे इन्होंने हमारी परवरिश की है, जैसे इन्होंने हमारी तरबियत की है।
जी।
या अल्लाह अपने साथ कहता है अनिश्कुर ली वले वालिदैन, मेरा शुक्रिया अदा करो और मेरे साथ साथ अपने
वालिदैन।
वालिदैन।
माँ बाप का शुक्रिया अदा करो, वालिदैन का शुक्रिया अदा करो। या ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि इहसाना, हमने इंसान को वसीयत की है उसके माँ बाप के सिलसिले में कि जहाँ तक हो सके उसके साथ नेकी करता रहे। अब यहाँ पर आप एक सवाल करेंगे जो बात हो रही थी कि क्या अगर हमारे वालिदैन, हमारे माँ बाप अच्छे नहीं हैं, उन्होंने हमारे साथ बेहतर नहीं किया, मिसाल के तौर के ऊपर पैदाइश हुई, माँ मर गई, बाप की एज 25 साल है, 26 साल है, 28 साल है, उसने दूसरी शादी कर ली, दूसरी बीवी बाप की आई, उसने कुछ ऐसा अपने कंट्रोल में लिया कि ये जो बेचारा माँ की तरफ से यतीम बच्चा है, इसकी कोई औकात नहीं रह गई।
हम्म। जी जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक, अब आइए साहब, इत्तेफाक से नानियाल वाले ठीक ठाक थे, वो ले गए, उन्होंने पढ़ाया लिखाया, इंजीनियर हो गया, डॉक्टर हो गया, मौलाना हो गया, आयतुल्लाह हो गया। वाकई बाप ने कुछ किया इसके साथ,
हम्म, सवाल ये है।
है ना?
जी।
तो क्या उसको यह हक है कहने का कि मेरे बाप ने मेरे साथ कुछ नहीं किया,
जी।
जी।
या अपने बाप को बुरा कहने का हक है? क्या उस पर अब भी इस आदमी के ऊपर वो आयतें जो है वो लागू होंगी कि बाप से उफ न करो, झिड़को मत?
जी। हम्म।
जी।
आम आदमी ये समझेगा किया ही क्या है बाप ने, और औलाद भी कहती है।
जी बिल्कुल। हम्म।
लेकिन इसके लिए बेहतरीन रहनुमा हमारे लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की ज़वात मुक़द्दसा है, है ना,
जी।
बेशक बेशक।
अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम।
और एक जुमला मैं अक्सर मजलिसों में कहता हूँ, आपने भी मुमकिन है सुना हो, आपने भी मुमकिन है बेटा सुना हो, कि शुक्र अदा कीजिए कि जैसे रहनुमा हमको मिले हैं ना अहले बैत की शक्ल में, किसी के पास नहीं
जी।
किसी के पास
बिल्कुल।
है ना।
नहीं है। जी।
इनकी दुआएं भी एक तरबियत का जरिया है, जो दुआ के दुआ है और तरबियत की तरबियत।
हम्म।
पढ़ते होंगे मेरे ख्याल में नाजरीन में बहुत से लोग ऐसे होंगे जो माह मुबारक रमज़ान में दुआएं सहर पढ़ते होंगे।
हम्म।
जी।
दुआएं सहर दो है, एक छोटी वाली है, एक बड़ी है।
एक बड़े। हम्म।
लंबी दुआ जो दुआएं अबू हमज़ा
हम्म।
शुमाली।
सोमाली के नाम से मशहूर है। ये दुआएं अबू हमज़ा सोमाली किससी है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की। रुक के हम पहले उस दुआ का फ़िक्रा नकल करने से पहले एक सवाल करें, क्या आदमी सोच सकता है ये दुआ किससे है? इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम
जी।
हम्म।
से। क्या आप सोच सकते हैं अस्तगफिरुल्लाह मआज़ अल्लाह कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इमाम सज्जाद के साथ कोई कोताही की होगी?
नहीं,
नहीं।
है ना, मुमकिन नहीं है ना, वरना फिर हम कैसे शिया अगर खुदा न खास्ता हमारे उस, तो ये इट्स इम्पॉसिबल.
पॉसिबल नहीं है। जी, मुमकिन नहीं है अगर ऐसा जहन। हम्म।
बट दुआ में इस तरह का जुमला है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने बाप को कह रहे हैं, ये गोया दुआ के बहाने से हमको तालीम दी जा रही है।
जी जी।
उम्मत को।
वो जुमला क्या है, वो आप दुआ अबू हमज़ा सोमाली में जब पढ़िएगा तो वहाँ आपको ये मिलेगा कि जहाँ इमाम फरमाते हैं इज्ज़िहिमा बिल एहसान एहसाना,
जी।
हम्म।
पालने वाले अगर मेरे बाप आपने मेरे साथ अच्छा किया है तू भी इनके साथ अच्छा कर।
जी,
ये तो ठीक बात है, लेकिन अगला फिक्रा जो इमाम का है फरमाते हैं वह बिस्सय्यआति गुफराना, अगर इन्होंने बुरा भी किया है तो पालने वाले इनको माफ कर दे।
माफ़ कर दें।
ठीक, ये औलाद की जिम्मेदारी है। यानी इमाम इस दुआ के जरिए बता रहे हैं तुम्हारा बाप अच्छा है बुरा है, समझ गया।
हम्म।
एक हदीस में आपको सुना दूं, इसी ज़ैल में आ गई है, बड़ी ज़बरदस्त हदीस है कि तीन चीज़ें हैं जो रिवायत के लैसा फीहिन्न रुख़्सा, जिसमें कोई छूट नहीं है आपको।
हम्म।
तीन चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हमको आपको शरीयत की तरफ से कोई छूट
नहीं।
नहीं है।
नहीं है, आपको करना ही करना है।
हम्म।
नंबर एक, वफाउल अहद, अगर आपने किसी से वादा किया है, कुछ अहद पैमान किया है, आपको पूरा करना होगा।
हम्म।
इलल बिर्र वल फाजिर, सामने वाला चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो,
ये बुरा हो, ओके, ये क्लियर स्टेटमेंट है।
जी।
बिल्कुल क्लियर स्टेटमेंट है इस्लाम का, वफाउल अहद इलल बिर्र वल फाजिर, अहद को पूरा करना, वादे को वफा करना, चाहे आदमी सामने वाला अच्छा हो या बुरा हो।
बुरा हो।
अदाउल अमाना इलल बिर्र वल फाजिर, अमानत का वापस करना, अदा करना। आप ये कह के किसी का माल नहीं हड़प सकते, अरे साहब वो तो बदमाश है, शराबी है, कबाबी है, ना, आपके पास उसकी अमानत है, वो चाहे जैसा है, उसके अमाल का हिसाब खुदा लेगा, आप जिम्मेदार नहीं है।
हम्म।
जी।
उसकी अमानत आपके पास है, आप उसको लौटाइए।
दे दो।
वह बिर्रुल वालिदैन बर्रैन काना औ फाजिरैन, माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव और नेकी, बर्रैन काना औ फाजिरैन, चाहे ये लोग अच्छे हों
या बुरे।
चाहे ये लोग बुरे हों,
जी।
बाप बाप है, माँ माँ।
हर हाल में नेकी है।
कहने साहब तो फिर उनका क्या होगा? कहा उनके लिए अल्लाह है ना। आप जो है कानून अपने हाथ में नहीं लेंगे, आप बेटे हैं, बेटे की तरह रहिए।
जी।
उन्होंने अच्छा किया है, अल्लाह उनको जजा देगा, आप
हम्म।
जी।
तो नहीं देंगे ना। उन्होंने बुरा किया है तो ऐसा नहीं कि अल्लाह आदिल नहीं है, अल्लाह उनसे समझेगा।
हम्म।
और एक रिवायत मैं आपको सुना दूं, इसीलिए मैंने रोक के आपको किताब उठाई कि आदमी का गरी साहब यह कहां से कह दिया, उसलिए हवाला उसका जरूरी है।
हम्म।
आप क्या समझते हैं आक सिर्फ औलाद होती है,
अभी तक यही सुनते हुए आए हैं।
है ना?
जी।
तो पहली बात तो हम ये अर्ज कर दें कि आक जो है वो ऑटो सिस्टम है, आक किया नहीं जाता, आक हो जाता है।
हम्म। अच्छा, ओके। हम्म।
जी।
खुद ब खुद।
क्या मतलब? खुद जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हमारे ऊपर हैं हमारे वालिदैन के तहत, हम अगर उसको पूरा नहीं करते, चाहे हमारा बाप कहे या न कहे, हम आक हैं,
जी।
अच्छा, ओके, ज़बानी कहने की ज़रूरत नहीं है।
ओह!
उसके कहने की जरूरत नहीं। हमारी जो जिम्मेदारी थी, हम वो जिम्मेदारी अगर पूरी नहीं कर रहे हैं तो हम क्या हैं?
हम्म। आप हैं।
आक हैं। एक कभी कभी अगर ये ऑटो सिस्टम नहीं तो फिर इसका क्या होता?
हम्म।
कभी कभी जिसमें रिवायत है, मैं आपका वक्त नहीं, कभी कभी ये होता है कि लड़का ठीक है, शरीफ है, सब कुछ है, बाप खुश खुश इस दुनिया से चला गया, मरने के बाद आक हो जाता है।
हम्म। अच्छा, ये भी पॉसिबल है।
जी, जब भूल जाते हैं।
यस,
जी।
हम्म।
मरने के बाद आक हो जाएगा। बाप मर गया, दस साल हो गया, पलट के आप उसकी कब्र पर नहीं गए, आपने उसको फातिहा नहीं पढ़ा, समझ गए आप?
जी, फ़ातिहा नहीं पढ़ा। जी।
तो हो सकता है जिंदगी में आप नेक थे, लेकिन मरने के बाद आपने वालिदैन को फरामोश कर दिया,
हम्म।
जी।
आक हो जाएंगे। उल्टा भी है, आक हो गए हो, बाप बाप माँ आक करके मरी है, लेकिन इतनी नेकी की बाद में उनका कर्जा अदा कर दिया, उनकी नमाजें पढ़वा दी, उनका हज करवा दी, इतना कि उनकी रूह खुश हो गई, आक खत्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो कहने का मतलब यह है कि आक जो है ये ऑटो सिस्टम है, जो जिम्मेदारी हमारे ऊपर है,
हम्म।
जी।
हम्म।
समझ गया? अगर हम वो जिम्मेदारी नहीं पूरी करते हैं तो कहने की जरूरत नहीं है हम आक।
हम्म।
तो क्या सिर्फ बेटों ही पर जिम्मेदारी है बाप के लिए?
जी, सवाल है।
सवाल होगा ना, बाप की भी तो जिम्मेदारी है।
जी, जी।
चुनांचे रिवायत कहती है हक्कुल वलद अलल वालिद, बेटे का हक बाप पर यह है कि युहस्सिन इस्मह व युहस्सिन अदबह, कि उसका नाम अच्छा रखे
हम्म।
कुरान पढ़ना सिखाया।
और उसकी तरबियत अच्छी करे।
जी।
ये बाप के ऊपर बेटे का हक है, यानी बाप का फर्ज है।
खूब नहीं भाग सकता।
इससे दूर नहीं भाग सकता कोई भी। जी।
जी।
अब बेटा अगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरी नहीं कर सकता तो वो तो आक है, और अगर बाप रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरी नहीं करता तो
हम्म, वो भी आक है।
जी।
हाँ, तो बेटे को तो कुछ कहने का हक नहीं है।
हम्म। जी।
चूंकि ये ऑटो सिस्टम है, तो जिस खुदा की तरफ से औलाद आक होती है उसी खुदा की तरफ से वालिदैन भी आक हो सकते हैं।
ओ।
हम्म।
अब मैं चूंकि ये बड़ा टफ मैटर है, कोई भी हमारे नाज़रीन सब ये कहां से, वो यहां से है।
जी।
मैं आपको ये रिवायत सुना दूं, वसाइल शिया से इन्होंने नकल किया है। ये किताब है मरहूम शहीद दस्तग़ैब रिज़वानुल्लाह अलैह की गुनाहान कबीरा। इसमें पेज नंबर 151, 151 पर इन्होंने नकल किया वसाइल शिया के हवाले से, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम यल्ज़मुल वालिदैन मिनल उकूक, वालिदैन के आक होने की भी वही चीजें हैं, यानी वही असबाब हैं, मा यल्ज़मुल वलद लहुमा मिन उकूक़िहिमा, जिस बिना पर औलाद हो आक होती है उसी बुनियाद पर
हम्म। वालिदैन भी।
वालिदैन भी आक होते हैं।
जी।
तो औलाद आक होती है कब? जब अपनी जिम्मेदारी पूरी ना करे।
हम्म।
जी।
तो वालिदैन आक होते हैं कब?
जो अपनी जिम्मेदारी
जब अपनी जिम्मेदारी पूरी
जिम्मेदारी पूरी ना करें।
ना।
ना करे। ये हम पहले दिन से कह रहे हैं, इस्लाम एक तरफ दीवार को प्लास्टर नहीं करता है,
अदल पसंद है।
हम्म।
जी।
बराबर से कहता है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद, जो आपका मेन सवाल था उस पर वापस आओ, इसके बावजूद वो कुदरत की तरफ से आक हैं, अल्लाह को जो सजा देना है देना है,
जी। हम्म। हम्म।
जी।
लेकिन आप बेटे हैं,
आपको ब्लेम नहीं।
आप ब्लेम नहीं कर सकते,
आप औलाद हैं, आपको ब्लेम का हक नहीं है। आप जैसा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने समझाया है, उनके लिए दुआ करो, इज्ज़िहमा बिल एहसान एहसाना व बिस्सय्यिआत गुफ्राना, पालने वाले अगर अच्छा किया है इनके साथ अच्छा कर, बुरा भी किया है मेरे माँ बाप हैं, अल्लाह इनको माफ़ कर दे।
हम्म।
माफ़ कर दें।
ओके।
जी।
हाँ, हमारा सब यहाँ पे एक आग की बात हो रही है, पर आजकल के लोग समझते भी नहीं हैं कि आग मतलब क्या होता है, क्या हो जाएंगे।
हाँ। जी।
आँख का मतलब मैं एक चीज़ अगर यहाँ जो है वो मुझको रिवायत मिल जाए, पहले तो मैं एक दो एक चीज़ कि आँख होता कब है आदमी।
जी।
यहां पर जो मैंने कहा ना कि ऑटो सिस्टम है, उस पर दो एक रिवायत है, मन अदरका वालिदैन वलम युअद्दि हक्कहुमा, जो वालिदैन को पाले। एक तो यह है कि बेचारा जो है वो दो महीने का था कि अब्बा मर गए, छह महीने का हुआ कि अम्मा मर गई, उसको क्या पता।
जी।
मन अदरका वालिदैन, माँ बाप को पा लिया उसने, वलम युअद्दि हक्कहुमा, और उनका हक अदा नहीं कर रहा है, फला गफर अल्लाहु लह, जिब्रील ने कहा ऐसे को अल्लाह माफ नहीं करेगा।
हम्म।
पैगंबर ने कहा फकुल तो आमीन, मैंने कहा इलाही आमीन।
हम्म।
हो गई ना बात। खूब, मन नज़र इला अबवैहि नज़र माक़ितिन। देखिए आग की जो छोटी छोटी चीजें मैं सुना रहा हूं, अगर कोई बाप को खाली गुस्से से देख ले,
हम्म।
समझ गए आप, वह होमा ज़ालिमान ला, ये देखिए वो जुमला फिर आ गया, बावजूद इसके कि माँ बाप ने उसके ऊपर जुल्म किया है, उसके बाद भी अगर आदमी गुस्से से माँ बाप को देख लेता है, लम यक़बलिल्लाह लहू सलात, अल्लाह इसे की औलाद की नमाज कबूल
हम्म। जी जी।
नहीं
नहीं
नहीं करेगा।
करेगा।
तो जो फरमा रहे हैं आप। अब यह है कि जो है वो आक जो है उसकी सजा, आपने कहा ना आक कहते किसको है?
हम्म।
जी।
आक का मतलब यह है कि अब वो शख्स अल्लाह की रहमत से दूर है,
ओ।
अच्छा, ओके, ये तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी।
वो चाहे जितनी इबादत, हाँ वो चाहे जितनी इबादत करे।
जी।
एक रिवायत है कि बैन अल अंबिया वल बार दरजतुन, अंबिया और माँ बाप के साथ नेकी करने वाले उनकी क्लास एक है जन्नत में।
हम्म। अच्छा।
वल-आक अल-फराइना वल-आक दरकतुन, फिरौन और आक के वालिदैन जहन्नम में उनकी क्लास एक है,
ओ।
हम्म।
कैटेगरी
एक है।
जी।
एक है। तो जो फरमा रहे हैं, एक रिवायत में यह है कि आग का हाल यह है कि इंसान चाहे जितना जो है वो इबादत करता रहे,
हम्म।
अगर आग के वालिदैन है तो ऐसा इंसान, रिवायत कहती है, एक रिवायत में है कि जन्नत की खुशबू एक हजार बरस के फासले से महसूस की जा सकती है।
जी।
वला यजिदुहा आक़ुन वला क़ातिउ रहम, लेकिन जो आक के वालिदैन जिसे माँ बाप नाराज़ हैं, वो जन्नत में जाना तो दूर की बात है, खुशबू नहीं सूंघ सकता।
खुशबू तक नहीं।
सुन सकता।
जी।
और वो जो ख़ानदान का ख्याल नहीं करता
हम्म।
कटे रहम के।
उसके लिए भी इसी तरह की बात है।
जी।
तो आग का मतलब यह है कि अल्लाह की रहमत से दूर।
जी, यानी आम अल्फाज जी।
दूर हो जाएंगे जो। हम्म।
फिर कहते हैं कि आग से कहो चाहे जितना अमल करो कुछ कबूल होना
नहीं है।
नहीं,
नहीं है,
जी, यानी हम अगर इसे वो समझें आम ज़बान में तो यही कह सकते हैं कि अगर आप अपने माँ बाप का हक अदा नहीं कर रहे हैं तो परवरदिगार की रहमत से आप दूर हो जाएंगे।
दूर है।
दूर हो जाएंगे बिल्कुल।
तो यहाँ हमने साजिद बात की नौजवान की, अब अगर हम नज़र डालें बच्चों पर और साथ ही आज, आज के दौर पर, तो मीडिया का एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा है, कोविड का ज़माना है, बच्चों के हाथ में फ़ोन्स हैं, लैपटॉप्स हैं, तो वहीं अब बच्चे एक अलग मेंटालिटी के साथ सोचते हैं।
हम्म।
तो जब माँ बाप अपनी सोच बच्चों पर लगाना चाहते हैं या बच्चों को कुछ समझाना चाहते हैं तो बच्चों को बहुत बुरा लगता है।
हम्म।
वहीं अगर बात दीन की आ जाए या दीन के मुतालिक कुछ पेरेंट्स समझाना चाहे तो अब बच्चों को लगता है उन पे बर्डन डाल दिया जा रहा है।
हम्म।
तो ऐसे ज़माने में खासकर आज के दौर में बच्चों को दीन से किस तरह जुड़ा रखा जाए?
देखिए तरबियत के सिलसिले में हमको एक सलीका बताया गया है, वो चाहे अपनी औलाद क्यों ना हो, डंडा, हत्ता तबलीग में भी डंडा मार तबलीग कोई पसंद नहीं करेगा, चाहे वो अपनी औलाद क्यों ना हो।
हम्म। नहीं,
जी।
क्यों ना हो, बिल्कुल।
उसको अमली तौर पर इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम ने बताया ना, वो बूढ़े आदमी था, का वजू ठीक नहीं था, तो कह सकते हैं ना यार शर्म नहीं आती यार,
जी,
हम्म।
आपको बुढ़े हो गए, आपको जो है वजू करना नहीं आता।
यही होता है आजकल।
नहीं, यही होता है ना आजकल।
हम्म।
जी।
इमाम ने क्या कहा, चचा मियाँ जरा देखिएगा हम लोगों का वजू ठीक है।
हम्म, दोनों में से।
तो एक तरबियत का सलीका होता है, औलाद ही क्यों ना हो, आप उसके साथ सख्ती से पेश आएंगे ना तो आप कामयाब नहीं हो सकते।
पर हम लोग को सख्ती एक सोल्यूशन लगती है,
नहीं हो सकता।
नहीं है सख्ती, सख्ती सोल्यूशन नहीं है, वो तरीका नहीं, बल्कि रिवायतों में गाइडलाइन मौजूद है कि हत्ता तुमको पता है तुम्हारे लड़के ने ये काम गलत किया है, तो तरबियत का तकाजा कि आप बासपुर्स कीजिए उनसे।
लगता है। हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
लेकिन रिवायत कहती है कि उसी जो है वो बासपुर्स के दौरान उनको हल्का सा कहीं इशारा दे दो कि जिसमें वो अपनी बचत बयान कर सके,
अच्छा।
अच्छा, मौका दे सफाई का।
मौका दे दो ताकि वो बहुत ज्यादा बोर ना हो, समझ गया, वरना ज्यादा वो होगा फिर ऐंठ जाएगा, फिर टूट जाएगा।
हम्म। जी।
चुनाचे मैं अपने साथ किस्सा सुनाता हूं, देखिए होता है ना, मेरे साथ मेरे छोटे भाई का बेटा मेरे साथ पढ़ता रहता था, फैज़ाबाद में वहीं पढ़ता था, इंटरमीडिएट वहां से किया उसने, अब लखनऊ में पढ़ रहा है इंटीग्रल।
हम्म।
इंटरमीडिएट का जो उनका रिजल्ट आया तो ऐसा जाहिर सी बात है कि बायो से पढ़ने वाला कम नंबर से तो काम चलेगा नहीं, तो वो उनका नंबर जो है फर्स्ट क्लास होने के बावजूद मगर जो तवक्को थी वो नहीं थी,
हम्म। उससे कम आई।
जी।
उससे कम आया। अब उस लड़के ने, अच्छा उसका बाप सऊदी अरब में है, मेरा भाई जो है, उसको सुना तो वो बिगड़ गया, घर छोड़ दो और भाग जाओ और ये करो और वो करो। तो उसका मेरे पास फोन आया कि वो बाबा पा, पापा ने निकाल दिया है घर से। तो मैंने कहा पापा ने निकाला है ना, तुम मेरे साथ हो, टेंशन मत लो, मैं आ रहा हूँ।
हम्म।
खैर मैं पहुंचा, मैंने क्या हुआ, कल वो नंबर कम हो गया। तो अब मैंने उसको, अब मेरे जहन में रिवायत थी कि लड़कों को बचने का रास्ता बताओ खुद। मैंने कहा बेटा यही तो मैं तुमसे समझाता था कि स्कूल में नेतागिरी ज्यादा मत करो, वरना जो है प्रैक्टिकल में टीचर तुमको दबा देगा तो कुछ नहीं कर पाओगे।
हम्म।
और उसको चांस मिल गया, कहने जी जी मेरा उसमें नंबर कम नहीं, वो प्रैक्टिकल में सर ने कम कम। तो उसको एक बहाना, दीन यही सिखाता है, तरबियत आपको करनी है ना तो आप बहुत टाइट मत होइए, उसको आप कोई रास्ता दिखाइए कि वो बहाना बना सके, आज नहीं कल, कल नहीं परसों।
जी। जी।
अगर आप नर्म रहेंगे
हम्म।
जी।
तो उम्मीद बाकी है उसके ठीक होने की, लेकिन शुरू से ज्यादा सख्ती करेंगे तो कोई जरूरी नहीं है कि आपकी सख्ती कारगर हो, उल्टा भी हो सकता है।
जी। जी। अगर पेरेंट्स नर्मदिल भी हो तो बच्चे डिस्कस कर लेते हैं, दिल की बात कहते हैं।
<coughs> हाँ, बच्चों से दोस्तों की तरह अगर आप बात कीजिए ना तो वो ज्यादा कारगर हो।
जी।
पर इसका उल्टा भी हो सकता है ना, अगर ज़्यादा दोस्तों की तरह बात करने लगे तो बहुत छूट मिल जाएगी, बच्चे इसका
छूट मिल जाए,
नहीं नहीं तो वो भी एकदम ही अपने की औकात ना गिरा दीजिए ना, थोड़ा बैलेंस, जाहिर सी बात है उसको बैलेंस
नाजायज़ फ़ायदा भी। हाँ। अच्छा।
मेंटेन करें,
तो करना पड़ेगा ना।
क्योंकि एक चीज़ और देखी जाती है समाज में, जैसे माँ बाप जो होते हैं वो बच्चों की ख्वाहिशात पूरी करते हैं, और आज का अगर आप दौर देखें तो बच्चे ख्वाहिशात के ग़ुलाम हो चुके हैं मौलाना साहब।
मेंटेन करें।
ऐसे में मतलब पैसा मांगना, कोई मुकर्रर करना, ये सब।
जी।
देखिए उस पर जो है आपको तो कुछ ना कुछ रोक लगानी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
जी।
मतलब वालिदैन की मैं ये जानना चाहता हूँ कि किस उम्र तक जिम्मेदारी है, मतलब अब बच्चा बड़ा हो चुका है, अठारह बीस साल का, इक्कीस साल का हो गया, ऐसे में भी उन्हें जेब हाँ खर्च
डिमांड्स करे बच्चे जब।
देखिए, जिम्मेदारी हम आपकी खिदमत में अर्ज़ ये करें कि जब तक अल्लाह ने आपको इस काबिल किया है और जब तक आप ये नहीं समझ सकते कि हाँ ये मैच्योर हो गया है,
चाहिए या उनके हम्म, ये खुद फैसले लें।
जी।
ले सकता, तब तक आप उसको गाइड करते रहिए।
अच्छा, तब तक हमें लगा रहना है मतलब।
बल्कि यहाँ तक है हत्ता शादी भी, कि अगर माँ बाप जो है, समझ गए आप, औलाद का खर्च उठा सकते हैं और शादी कर सकते हैं और न करें, उससे कुछ गुनाह हो जाए, आप शरीक हैं उसके जुर्म में।
हम्म, जी। अच्छा, तो माँ बाप को, को उठाना चाहिए ऐसा अगर पॉसिबल है।
यस, ये भी नहीं सबकी नहीं है, लेकिन अगर आपको अल्लाह ने नवाजा है और आप उठा सकते हैं,
हम्म,
पॉसिबिलिटी है,
हाँ पॉसिबिलिटी है, तो आप इसको कीजिए, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में है।
आ, मतलब जाते जाते हम चाहते हैं कि पैगाम के तौर पे देखा जाता है कि लड़का लड़की दोनों हैं घर में, तो इसमें किसी तरह का कोई आ, मतलब दो तरह की बात नहीं है, दोनों के लिए दीन इस्लाम ने एक ही तरीका बताया है।
सेम रूल्स हैं, सेम रेगुलेशंस।
नहीं, इस पर हम जाते जाते बात नहीं कर सकते, इसलिए कि इस पर हमको दस मिनट चाहिए।
हम्म, अच्छा।
आप, मैं इंशाअल्लाह इस पर गुफ्तगू करूंगा कि इस्लाम की नज़र में लड़का क्या है, लड़की क्या है।
जी जी बिल्कुल। हम्म,
जी।
तो मेरी आपसे ख्वाहिश ये है कि आप इस वक्त हमको इजाज़त दीजिए, अगले में इस पर इंशाअल्लाह शुरू ही से इस पर
चलिए ठीक है,
इंशाअल्लाह ज़रूर।
गुफ्तगू कर लेंगे इंशाअल्लाह
क्योंकि बहुत सारी ऐसे बातें हैं जो डाउट्स क्लियर करना बहुत ज़रूरी है इंशाल्लाह।
जी।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
तो नी- नीलम, आज के दौर की अगर बात करें और तरबियत औलाद की बात करें तो डिफ़िकल्ट तो बहुत है, लेकिन हम लोग ने कोशिश किया है वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने की।
बिल्कुल ठीक। देने की, बिल्कुल ठीक।
हम्म,
और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए हमारे जो नाज़रीन, हमारे व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, उन्हें एक बहुत ही अच्छा पैगाम मिला होगा कि बच्चों के साथ सख्ती करने से ज़्यादा उनका दोस्त बन के रहना बेहतर है, क्योंकि हम किसी सख्त इंसान के साथ बात करना शायद पसंद ना करें, लेकिन जो रहम दिली से हमसे बात करे, हमारी बात सुने, हमारे प्रॉब्लम्स का सल्यूशन हम तक पहुंचाए।
बेहतर है।
पैगंबर की अच्छी याद आ गई, पैगंबर की कामयाबी का राज कुरान ने इसी में रखा है ना, कि आप जो है तुंद मिजाज नहीं है, आप बाअखलाक हैं,
अच्छा। हम्म,
जी।
आप मुस्कुरा के बात करते हैं।
हम्म, बेहतरीन जी।
जी।
तो ये तो बेहतरीन हमारे लिए नमूना है रसूलुल्लाह की ज़ात गिरामी।
हम्म, बिल्कुल।
बिल्कुल, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक फरमाया मौलाना साहब ने कि हमारे जो अंबिया है, पैगंबर है, अहले बैत अलैहिस्सलाम है, इनसे बड़ी मिसाल हमारे लिए क्या हो सकती है कि अगर इनके साथ किसी ने कुछ गलत भी किया तो इन्होंने हमेशा हमेशा से ही नरम दिली के साथ पेश आए हैं। तो आखिर में बस आपसे यही कहना चाहेंगे कि अपने बच्चों को समझने की कोशिश करें, इनकी तरबियत में अपने दिलों को नरम रखें और इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त पर बने रहिए Channel WIN के साथ। पैगाम इंसानियत। शुक्रिया।